अगर आपका Home Science सब्जेक्ट है, ठीक है, बारहवीं का Home Science सब्जेक्ट है, मैं आपसे पहले ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहले ही मैं आपको बोल रहा हूँ, पहले मैं वीडियो में कभी नहीं बताता ये कि सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब कीजिए, मैं इसलिए बता रहा हूँ जितने क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा तकरीबन ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रहेगा, ठीक है, क्योंकि Home Science में ज़्यादा चैप्टर ही अवेलेबल नहीं है, ठीक है, और चैप्टर है तो उसमें कम ही क्वेश्चन है, हर एक चैप्टर में दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे कुछ क्वेश्चन है, उससे ज़्यादा नहीं है, दस से भी ज़्यादा नहीं है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जितना क्वेश्चन करवा दूंगा प्लेलिस्ट को बार बार देखते रहिएगा, उसी से चालीस का एमसीक्यू क्वेश्चन भिड़ने वाला है। पहला चैप्टर यहाँ पर देखिए क्या आपका शिशुओं के विकास की आवश्यकता की जानकारी, और सिंपल चैप्टर भी है, ठीक है, डरना नहीं है कि क्वेश्चन टफ आएगा, दिनचर्या रिलेटेड से क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या आपका, बच्चों की अस्थाई दांत होते हैं, तो इसका उत्तर क्या होगा, तो कितने होते हैं, तो क्वेश्चन नंबर पहला का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी ट्वेंटी। यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर, जन्म के समय नवजात शिशु का औसत भार कितना होता है, जैसे ही बच्चे पैदा लेते हैं उसके बाद फिर उसका वजन कितना होता है, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी ढाई किलोग्राम से साढ़े तीन किलोग्राम तक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट तीसरा नंबर, और तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, किस महीने में बच्चा बिना सहारे खड़ा हो सकता है, यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी नौ से बारह महीने में, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number four, Erik Erikson ने सामाजिक विकास के कितने स्तर बताए हैं, तो क्वेश्चन नंबर फोर का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी आठ प्रकार के। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, विवृद्धि से अभिप्राय क्या है, विवृद्धि, तो इसका क्या मतलब होता है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी संख्यात्मक विकास, ठीक है। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, दो वर्ष से छः वर्ष तक की आयु को क्या कहते हैं, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी बाल्य अवस्था, ठीक है, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन क्रियात्मक विकास नहीं है, क्वेश्चन नंबर सेवन का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी बोलना, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, जन्म से ही शिशु में किस संवेग का प्रदर्शन होता है, तो क्वेश्चन नंबर एट का उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए यानी प्यार। यहाँ पर इतना ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है, मैंने आपको करवा दिया। अब यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट है मैं यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक से करवाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या आपका, बच्चों को किस रोग से बचाने के लिए विटामिन ए की खुराक दी जाती है, तो क्वेश्चन नंबर पहला का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए रतौंधी, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्षय रोग निवारण के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है, तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो उत्तर है, देखिए क्षय रोग किसे कहते हैं, टीबी को कहते हैं, ठीक है, टीबी एक होता है टीबी, इसका मतलब होता है देखने वाला टेलीविज़न, और इसका मतलब होता है बीमारी वाला टीबी, ठीक है। तो बहुत सारे बोलते हैं टीबी, थोड़ा टीबी हो गया है, टीबी ये वाला होता है, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए तो आपको बताना है क्षय रोग यानी टीबी के लिए क्या इलाज है, कौन सा टीका है, तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी बीसीजी टीका। इस टीके को लगाइएगा अगर बच्चे को, तो आने वाला भविष्य में बच्चे को कभी भी टीबी रोग नहीं होगा। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरा, डीपीटी के टीके के माध्यम से प्रतिरक्षा दी जाती है, इस टीका के माध्यम से किसकी प्रतीक्षा दी जाती है, मतलब कौन से बीमारियों से रोका जा सकता है, तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी डिफ्थीरिया, ठीक है।
आगे देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या आपका डब्ल्यू एच ओ का पूरा रूप क्या है, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पर देखिए तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर लिखा हुआ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, स्त्री के प्रथम दुग्ध स्राव को क्या कहते हैं, यानी स्त्री का जो पहला चरण होता है दूध का जमा होने का, जो बच्चे को दूध पिलाती है, तो यहाँ पर पहला जो चरण है उसे क्या कहते हैं, उस दूध को क्या कहा जाता है, उसका उत्तर होगा कोलेस्ट्रम, ठीक है, याद रखिएगा, जिसे हम लोग अपनी भाषा में पीला दूध भी कहा जाता है, शायद ऐसा हमको लगता है। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, कुकुर खांसी से बचने के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है। कुकुर खांसी मतलब इसमें क्या होता है कि बच्चे को सूखा खांसी होता है, उसमें बलगम ज़्यादा नहीं निकलता है, सिर्फ खांसते ही रहता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी डीपीटी, ठीक है, यही टीका लगा दीजिए, कुकुर खांसी से बच जाइएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या आपका, संक्रामक रोग से तात्पर्य है, संक्रामक रोग से क्या मतलब होता है। देखिए सेवन का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक व्यक्ति से दूसरे को लगना, ठीक है, या फिर एक व्यक्ति से दूसरे में फैल जाना, उसी को कहते हैं संक्रामक रोग। जैसे किसी को सर्दी हो गया, दूसरे में फैल गया, वो छींक दिया तो वो हो गया संक्रमित रोग। आगे देखिए नेक्स्ट टॉपिक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, असमर्थ बच्चों की विशेष आवश्यकताएं। अब यहाँ पर देख लेते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे यहाँ पर पहला है, कितना प्रतिशत स्कूली बच्चों में असमर्थताएं होती है। क्वेश्चन नंबर पहला का उत्तर ऑप्शन नंबर सी पंद्रह प्रतिशत। आगे देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन, प्राकृतिक असमर्थता होती है, तो ये किसमें होता है और कब से होता है और किस कारण से होता है। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का उत्तर ऑप्शन नंबर बी जन्म से होती है, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरा, वह बालक जिसकी शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक तथा सामाजिक क्षमताएं सामान्य से हटकर होती है, अलग। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, असमर्थ बालक कहलाता है वो, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, सांकेतिक भाषा होती है, कैसी होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, गूंगे तथा बहरे के बच्चों के जैसा। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव की आपका अंधे बच्चों को पढ़ाने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए ब्रेल विधि, ठीक है। उसमें होता क्या है, एक इस तरीके से अगर किताबें रहती है तो वहाँ पर क्या होता है कि ऊपर में जिससे छूने पर पता चलता है अक्षर, वैसे वैसे तरीके से पढ़ाया जाता है इस विधि में। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, बच्चों की वैकल्पिक देख रेख। तो यहाँ पर देखते हैं बहुत सिंपल सिंपल टॉपिक है, ठीक है। बिंदास मेरे चैनल से जुड़कर वीडियो देखिए, सारा प्लेलिस्ट में जितना वीडियो जाएगा और उसी के अंडर से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन, वैकल्पिक देख रेख का अर्थ क्या होता है। यहाँ पर देखिए इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। लेकिन I think थोड़ा बहुत तकरीबन दस परसेंट ये मुझे आंसर ये भी लग रहा है कि माता के बीमार पड़ने पर बच्चे की देखरेख, लेकिन यहाँ पर बोला गया वैकल्पिक, वैकल्पिक मतलब होता है ऑफिशियल, ठीक है। ऑफिशियल मतलब हंड्रेड परसेंट देख रेख यही होना चाहिए। यहाँ पर इसका उत्तर इसीलिए मुझे इनमें से कोई नहीं लग रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दूसरा, और क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या आपका आईसीडीसी की स्थापना किस वर्ष हुई है। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, शिशु सदन को किस नाम से बुलाते हैं? तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी क्रैच, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देखते हैं next question number four, mobile creche घूमती है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी कर्मियों के साथ, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, आईसीडीसी का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी बच्चे व महिलाएं, ठीक है। उनका लक्ष्य है बच्चे और जो महिलाएं हैं उन्हें जागरूक करना हर चीज़ में। आगे देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अपने तथा परिवार के पोषण। तो यहाँ पर देखिए क्या क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन आपका पहला यहाँ पर देखिए, गर्भ व्यवस्था में रक्त में किस तत्व की कमी हो जाती है? तो क्वेश्चन नंबर पहला का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी कैल्शियम की, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा नंबर, संतुलित आहार ना ग्रहण करने से क्या प्रभाव पड़ता है? यानी ये सारे प्रभाव पड़ते हैं, शारीरिक शक्ति की क्षीणता, भार में कमी और कमजोरी भी आ जाती है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा, निम्नलिखित में से कौन सा पोषणहीनता से संबंधित रोग है? तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी एनीमिया, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, पेचिश से पीड़ित बच्चों को दिया जाना चाहिए, क्या देना चाहिए? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी नमक एवं चीनी युक्त पानी का घोल। क्यों? क्योंकि पेचिश के समय बच्चों के अंदर ऊर्जा की कमी हो जाती है और जिसमें हम लोग अगर नमक और चीनी को अगर पानी में घोल देते तो एक ग्लूकोज बन जाता है और ग्लूकोज एनर्जी को लाता है, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए फाइव नंबर, बच्चे को पूरक आहार कितने माह के बाद देना चाहिए? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए छः महीने के बाद, ठीक है। यानी पूरक आहार किसे कहा जाता है? पूरक आहार जो खाना जो होता है ना, हम लोग जो खाते हैं वो चीज़, यानी छः महीने तक कम से कम माँ का दूध ही पिलाना चाहिए। आगे यहाँ पर देखिए छठा नंबर, गर्भ व्यवस्था में यानी गर्भ अवस्था में आवश्यकता बढ़ जाती है किसकी? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी लौह तत्व, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number seven, vitamin C की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी स्कर्वी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, एक दूध पिलाने वाली माता को पहले छः महीने प्रतिदिन के आहार में कितना अतिरिक्त प्रोटीन देना चाहिए? तो क्वेश्चन नंबर एट का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए कम से कम दस ग्राम, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, रेफ्रिजरेटर का प्रयोग होता है किसमें होता है? प्रशीतन में, किण्वन में या निर्जलीकरण में? देखिए यहाँ पर किसी का यहाँ पर यूज नहीं है, ठीक है। रेफ्रिजरेटर मतलब होता है क्या? फ्रिज, यानी ठंडा करता है, तो यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं है, तो इसका उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, ज़्यादा उष्मा और शक्ति प्रदान करने वाला पदार्थ क्या है? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए वसा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर, पोषण मानव जीवन की आवश्यकता है। तो यहाँ पर आपको बताना है इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए प्राथमिक, ठीक है। जो पोषण होता है ना वो यानी मानव यानी मनुष्य के लिए पहला आवश्यकता है, ठीक है, जीवन के लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये टॉपिक क्या आपका अच्छे स्वास्थ्य के लिए जल, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या आपका, शरीर के ऊतकों का मूल आधार क्या है? तो भाई इसके लिए जल है, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा नंबर, नमी की कमी होती है किससे? तो क्वेश्चन नंबर ऑप्शन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी यानी डिहाइड्रेशन से, ठीक है। नमी की कमी यानी बॉडी में कभी कभी बोलते हो ना डिहाइड्रेशन हो गया, इसका मतलब नमी या जल की कमी हो गई शरीर में।
आगे देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निर्जलीकरण यानी डिहाइड्रेशन के कारण मरने वाले रोगी को बचाया जा सकता है कैसे? तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर है ओ आर एस का घोल पिला के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, नगरों में पानी प्राप्त करने का स्रोत है। क्वेश्चन नंबर फोर का जो उत्तर है वो आपका option number B water works, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं, ये नगरों की बात कर रहे हैं, ठीक है, गाँव में नहीं। गाँव में क्या होता है, कुआं होता है, हैंडपंप होता है। फाइव नंबर क्या आपका स्वच्छ जल होता है। तो स्वच्छ जल क्या होता है, रंगीन होता है, गंधहीन होता है, कीटाणु रहित होता है, यानी उपयुक्त में से सभी। अब कोई समझेंगे रंगहीन यहाँ पर लिखा हुआ है, रंगीन नहीं, रंगहीन कहने का मतलब है किसी तरह का रंग नहीं होगा, एकदम साफ। बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि रंगीन बोल दिए सर, ऐसा बात नहीं है, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट खाद्य स्वच्छता, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे कवर करते हैं। तो इतना मेहनत मैं आपके लिए करता हूँ तो एक लाइक तो जरूर बनता है, और लाइक के बाद आप लोग एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। नए व्यूअर चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या आपका, भोजन को छूने से पूर्व व पश्चात हाथ धोने चाहिए, तो बताना इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी साबुन से भाई, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दूसरा, कीटनाशक दवाइयों का कुप्रभाव दूर करने के लिए सामग्री को अच्छी तरह से चाहिए, क्या करना चाहिए? आखिर जो कीटनाशक दवाई होते हैं, जो सामान होते हैं, उसे अच्छी तरीके से यूज करने के बाद हमें क्या करना चाहिए, धोना चाहिए। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए धोना, ठीक है। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा नंबर, भोजन को बचाना चाहिए, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए मक्खियों से। आगे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ नंबर, पकाने के सही उपाय प्रयोग करने से प्राप्त होती है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी अधिकतम पौष्टिकता, ठीक है। पकाने से क्या होता है, लोग सही से अगर पकाएं, ठीक है, उससे क्या होता है, अधिक पौष्टिक हमें मिलता है। तो यहाँ पर सही से पकाने का मतलब है ज़्यादा उसको भूंजना नहीं है, ज़्यादा जितना देर से आप भूंजोगे किसी भी भोजन को उतना उससे पौष्टिक खत्म होता है, मतलब कम ही पकाना है, ये यहाँ पर बोला है सही उपयोग करके, ठीक है। यहाँ पर ये जरूर लिख देता, अगर ज़्यादा पकाने से होता तो अधिक पकाने से, लेकिन यहाँ पर लिखा है सही उपयोग का मतलब ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ा बहुत कच्चा ही रहना है, इससे अधिक पौष्टिकता उसमें बनी रहती है। तो यहाँ पर इतने चैप्टर तक मैंने आपको कंप्लीट कर दिया। जरूर आपको पसंद आया होगा वीडियो और इंटरेस्टिंग लेकर आप लोग वीडियो देख रहे होंगे। इसी तरह मज़ेदार तरीके से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो का भी सीरीज लेकर आऊँगा, जिससे आप लोग मज़े से एग्जाम में अच्छा मार्क्स ले आ पाओगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।